अब हम आपका नेक्स टॉपिक फ्रेक्शन से लड़ी डिसकर्स करने लगे हैं that is comparing and ordering fraction ठीक है order देना है तो comparing हमने two fractions की करनी है कौन सी fraction बढ़ी है कौन सी fraction छोटी है ठीक है आप maths में कि very very basic level पे आप करते होंगे आपसे कहा जाए three और four में से कौन सा डिजिट है वो बढ़ा है या छोटा है या compare करें तो आप क्या करेंगे आप four की तरफ greater than का sign लगा देंगे ठीक है अब इसी तरह आपने comparing या करनी है आपने fractions में तो fractions में कुछ rule आपको apply करना पड़ेगा फिर आपको पता चलेगा कि कौन सी fraction greater है कौन सी fraction smaller है और कौन सी fraction equal है तो जाहिर सी बात है हम यहां पे fractions में nominator और denominator पढ़ते हैं तो हम इन दोनों के बारे में पहले पढ़ेंगे कि हमने किस तरह से इने compare करना है अब आप देखे सब से पहले हमने करना है comparing fractions with like denominators ऐसी fractions को हमने compare करना है जिनके denominator same हो like का मतलब same होना यह denominator same है अब इनको किस तरह जिस जिनके denominator same होंगे आप उनको किस तरह से compare करेंगे इन fractions with the same denominators जिनके denominator same है जिनके denominator same है आप यह बात याद रखिएगा आप उनके nominator का comparison करेंगे ठीक है the fraction with the smaller nominator जिसका nominator छोटा होगा nominator यहाँ 7 है यहाँ 4 है अब जिसका nominator smaller होगा तो वो fraction पूरी की nominator छोटा है यह कौन सा nominator बड़ा है जो बड़ा है वो fraction बड़ी है जो छोटा है वो fraction छोटी है इस तरह से आप इन टू fractions को compare करेंगे अब आप देखे 7 और 4 में कौन सी fraction nominator बड़ा है आपको पता है 7 बड़ा है तो आप क्या करेंगे आप greater than का sign लगा देंगे फिर आप क्या देंगे कि 7 by 9 only fraction greater है 4 by 9 only fraction से ठीक है अब इसी तरह आप इदर आ जाएं यह हम करते हैं discuss comparing fractions with light nominator अब ऐसी fractions आपके पास आजें जिनक numerator same हो ठीके नोमSE Awapan यहाँ है इसका मतलब numerator same है अब यहां पर अब अम करेंगे थो देखेंगे एंशे यहां iOS लेट डेका था तो यहाँ hybrid देखेंगे अब क्या होगी अब देखें डी नॉमिनेटर यहां पर 4 है यहां 3 है तो 4 और 3 में कौन सा जो नंबर है डीजित है वो बड़ा है फोर बड़ा है अगर 4 बड़ा है तो इसका मतलब 1 by 4 fraction छोटी है जितना बड़ा डी इंपनी नॉमिनेटर उतनी छोटी फ्रेक्शन कि यहां पर कोंसी फ्रेक्ष्ट बड़ि यहां पर 1 by 3 उनके आपनी इस तरह से कॉमb косम्रेंस नेकों क। अब next हमारे पास एक fraction हमारे गीवन है one two three three fractions हमें गीवन है अब हमने इनको order देना है ascending order और descending order वैसे भी आप ascending order or descending order मैट्स में देते हैं जैसे आपके पास two four three आ जाए तो आप जब ascending order करते हैं तो छोटे से बड़े की तरफ जाते हैं ascend ascend मतलब आप चर रहे हैं descend आप उतर रहे हैं ठीक है तो अब चोटे से बड़े की तरफ जाएंगे तो सबसे चोटा डिजिट two two है then three है then four है तो यह आपका एक ascending order हो जाएगा लेकिन अब हम fractions की बात कर रहे हैं फिर वही बात आजाती है fractions बें नॉमिनेटर भी देखना होता है तो अब हम इसमें किस तरह से compare comparison करेंगे या order देंगे इनको अब देखे हैं हमने भी यहाँ पे बात किया है जिसका डी नॉमिनेटर तो fraction सबसे चोटा नॉमिनेटर कौं सा है सबसे चौटा नॉमिनेटर वण है उसका मतलब सबसे चोटी fraction वन बै नाइन है अब नेक्स हमने देखना हैं कि उससे बड़ा कौं सा हुँआ है तो थ्री हुआ फिंछ नेक्स कौन से आ जाएगी ट्री बै гол जो एकृइग हमने क्या किय हम ascending order हमने किया है चोटे से हम बड़े की तरफ गए हैं यहीं वही वही बात दा फ्रेक्शन भी इसमालर नॉमेटर इसमालर जिसके नॉमेटर चोटा है वह फ्रेक्शन चोटी है तो यह चोटे से हम बड़े की तरफ चले गए अब डिसेंडिंग ओडर जाने बड़े से के हां से था जर्दों यहां पर आपका रिवर्स हो गया यह उससा खंडार उंयिन इंहां से अपकर seasoning आप उसको उर्ड कर लें अब समने कर देंब कर मेरा बड़ेजिए अब नेक्स तो उतने चोटी एमने सबसे चोटा सब्से पहले रिना होता है तो हम यहांहां देखेंग denominator किसका है सबसे बड़ा denominator first fraction करें तो इसका मतलब यह सब से छोटी fraction हुई सबसे पहले 1 by 9 फिर 1 by 6 then 1 by 4 जितना बड़ा denominator उतनी छोटी fraction और हमने छोटे से बड़े की तरह भी जाना था अब descending order में हम इंको reverse कर देंगे तीक है 1 by 4 1 by 6 and then 1 by 9 यह था हमारा comparing and ordering fractions अब next हम further इंकी types पर तेंगे